तो दोस्तों, आज मैं आप सभी को गूगल के दो बड़े अपडेट्स के बारे में बताऊंगा। दोस्तों, जैसे कि कुछ टाइम से चर्चा हो रही है, गूगल अपने लोकप्रिय ऐप Google play music को बंद करने जा रहा है, लेकिन इसका रीज़न तो अभी तक नहीं पता लग सका है, पर गूगल ने इसे ऐप को बंद कर दिया है। ऑफिशियली इसका एक अपडेट आपको प्ले स्टोर में मिलेगा और उसके बाद इसकी सर्विस बंद हो जाएगी और कुछ इस तरह की स्क्रीन सामने आ जाएगी। तो आज मैं आपको बताऊंगा इसका क्या सोल्यूशन हो सकता है और कौन से ऐप आप इसकी जगह यूज़ कर सकते हैं। तो ज़्यादा time vaist ना करते हुए video करते हैं स्टार्ट। मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल नोटिफिकेशन को ऑन करने के साथ साथ video को लाइक भी कर दो। तो video शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो आपको एक 10 एमबी का अपडेट प्ले स्टोर में मिलेगा और उसके अपडेट करने के तुरंत बाद ही अगर आप ऐप ओपन करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। इसका मतलब है कि अब Google play music की सर्विस बंद हो गई है और आपको एडवाइस दी जा रही है YouTube music app download करने की, और इसमें आप सारा डाटा ट्रांसफ़र कर सकते हैं ट्रांसफ़र टू YouTube music पर क्लिक करके। और दूसरा ऑप्शन है मैनेज योर डाटा। तो सबसे पहले तो आप YouTube म्यूज़िक पर स्विच कर सकते हैं, पहला अल्टरनेटिव तो यही है। और दूसरा आप दूसरे अल्टरनेटिव जैसे जियो म्यूज़िक, विंक और भी बहुत सारे ऐप आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएंगे। और अब बात करते हैं गूगल के दूसरे बड़े अपडेट की। अगर आप डेली जीमेल या गूगल ड्राइव ऐप का यूज़ करते हैं तो आपने देखा होगा कि Gmail का लोगो बदल गया है और साथ ही गूगल के हैंगआउट जीमेट का लोगो भी बदल दिया है, जो अब पहले से कहीं ज़्यादा मॉडर्न और कलरफुल है, क्योंकि इसमें अब गूगल मैप और क्रोम की तरह चार कलर आ गए हैं और अब गूगल ड्राइव का भी ऐसा ही लोगो अपडेट में मिल गया है। तो कौन सा अपडेट आपको सबसे ज़्यादा पसंद आया कमेंट करके बता सकते हैं, और अगर आपको किसी खास टॉपिक पर video चाहिए तो वो भी कमेंट करके बता सकते हैं। तो मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।